नमस्कार दोस्तों, UPPSC Daily News में आप सभी लोग का स्वागत है। तो जी हाँ दोस्तों, आप सभी लोग को बता दूं कि एक आंदोलन और होने वाला है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में। भर्ती परीक्षाओं में दो अतिरिक्त अवसर के लिए मैं आपको बता दूं कि ये चीज़ आप सभी लोग को चैनल की ओर से बताई जा रही है। यहाँ पे पॉजिटिव न्यूज़ छात्रों को देखने को मिलेगी ज़रूर। छात्रों को अतिरिक्त अवसर मिलेगा, एज रिलैक्सेशन दो अतिरिक्त अवसर मिलेंगे उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में। अभी ये शुरू हुआ है, बस आप सभी लोग धैर्य रखें। इसके सारी अपडेट, जो भी अपडेट है वो सारी अपडेट आप सभी लोगों को मैं चैनल के माध्यम से देता रहूँगा। आपको बता दें कि इसमें विधायकों और सांसदों की सिफारिश भी नहीं आ सकी है काम, लेकिन छात्र लोग इस आंदोलन को करके इसमें अपनी जीत को सुनिश्चित जरूर करेंगे। मैं आपको बता दूं, भर्ती संस्थाओं में भ्रष्टाचार और बेरोजगारी के खिलाफ मोर्चा खोल चुके प्रतियोगी छात्र भर्ती परीक्षाओं में दो अतिरिक्त अवसर देने की मांग पर अड़े हुए हैं। प्रतियोगी छात्रों का कहना है कि कोविड के कारण जो छात्र परीक्षाओं में शामिल नहीं हो सके और ओवर एज हो गए हैं, उन्हें हर साल में दो अतिरिक्त अवसर मिलने चाहिए। इस मसले पर छात्र जल्द ही प्रयागराज में बड़ा आंदोलन करने की तैयारी में हैं। वहीं लखनऊ में जारी आंदोलन में भी यहां से बड़ी संख्या में छात्र शामिल हो रहे हैं। प्रतियोगी छात्र मांग कर रहे हैं कि वर्ष 2020 और 2021 में केंद्रीय एवं राज्य स्तरीय परीक्षा देने वाले अभ्यर्थियों को अधिकतम आयु सीमा में दो वर्ष छूट दी जाए और सभी परीक्षाओं में दो अतिरिक्त अवसर प्रदान किए जाए। साथ ही देश में तेजी से बढ़ रही बेरोजगारी के मद्देनजर पदों की संख्या बढ़ाई जाए और रोजगार के लिए भटक रहे सभी युवाओं को बेरोजगारी भत्ता दिया जाए। कर्मचारी चयन आयोग, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग और बैंक की परीक्षाएं तय समय में पूरी कराई जाएं। इन मुद्दों पर छात्रों ने उन्नीस और बीस फरवरी को लखनऊ में आंदोलन करने की घोषणा की थी, जिसमें प्रयागराज से भी अभ्यर्थी होने लखनऊ गए थे। संघर्ष समिति के अध्यक्ष अवनीश पांडे का कहना है कि भर्ती दो अतिरिक्त अवसर के लिए कई सांसदों और विधायकों से भी गुहार लगाई गई, जिसके बाद उन्होंने प्रदेश सरकार को पत्र के माध्यम से सिफारिश भी भेजी थी। आपको बता दें कि इस मामले में भी छात्रों के पक्ष में चीज़ें होंगी, अभी नहीं लेकिन सब्र करें, समय आने पर छात्रों को अतिरिक्त मौका भी मिलेगा। और साथ में जितने भी यूपी में एग्ज़ाम, जैसे यूपीएसआई के एग्ज़ाम हुए थे, उसमें ओवर एज हुए छात्रों के साथ जो नाइंसाफ़ी हुई थी, उसमें भी छात्रों को मौका, एज रिलैक्सेशन मिलेगा। छात्र लगे हुए हैं। इस अपडेट को मैं आप सभी लोग को देता रहूँगा। साथ में पीसीएस 2018 की जो स्केलिंग का मुद्दा है, उस मुद्दे में क्या होने वाला है, क्या हो रहा है, इसकी अपडेट मैं कल एक वीडियो, बहुत ही अच्छी वीडियो आप सभी लोग को कल दूंगा। तो जी हाँ दोस्तों, आयोग की तरफ से छोटी बड़ी अपडेट कोई भी चैनल के माध्यम से आप सभी लोगों को तुरंत दी जाती है। वीडियो अच्छा लगा करें लाइक ज़रूर कर दिया करें।
अपने दोस्त यार से शेयर भी कर दें ताकि उनको भी कोई भी महत्वपूर्ण समाचार हो, उनको भी प्राप्त हो सके। तो जी हाँ दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।